Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. World Economic Growth में साद गुना ज्यादा करन्ट्रिबूट कर रहा है। जितने भी Macro Economic Parameter हैं, Inflation, Current Account Deficit, Fiscal Deficit, GDP Growth, Interest Rate, FDI Inflow, बारत सभी में आज अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आज विश्व में भारत के संदर्व में जो बाते होती हैं वो आशा और विश्वास के साथ होती हैं, पूरे भरोसे के साथ होती हैं। यही वज़े हैं कि तमाम रेटिंग एजन्सियां भारत की रेटिंग में सुधार कर रही हैं। आज दुनिया की टॉप फ्री प्रस्पेक्टिव होस्ट एकोनामीज में भारत का नाम लिया जाता है। FDI Confidence Index में भारत को टॉप टूप इमर्जिंग मार्केट परफॉर्मर्स में बताया जाता है। अंग्टार की वर्ल इन्वेस्टमेंट डिपोर्ट में भी भारत को दुनिया के फेवरेट अप्रडाइज FDI डेस्टिशन में से एक बताया गया है। वर्ल बैंक की Ease of Doing Business की से रैंकिंग में भी हमने सिर्फ तीन साल में 42 अंकों का सुधार किया है। वर्स 2017-18 में तीसे क्वार्टर में बारत ने 7.2 प्रतिशत की विकारदर हासिल किया। अर्थ ववस्ता के जानकार कह रहे हैं कि ये रपतार अभी और बढ़ेगी। साथ योड़ 2014 के पहले देश के टेक्स सिस्ट्रीम की पहचानती इन्वेस्टर्स के लिए अनफ्रेंडली, अनप्रिक्रेबल, नॉन ट्रांस्परेंट अब उस इस्थिती में परिवर्ताना रहा है। जी एस्ट्री ने भारत को दुनिया के सबसे बड़े एकानॉमिक मार्केट मैंसे एक के तौर पर स्थापित किया है।